चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में हमने क्या ले रखा है, आज की क्लास में हमने परसेंटेज से कि जितने भी कोई पीवाईक्यू हैं उसमें आप जान लीजिए कि जामिया के तीन साल के पेपर हैं, उसके क्वेश्चंस जो पी जो कि परसेंटेज में पूछे गए हैं उसको हमने शामिल किया है। उसके अलावा आप देख लीजिए कि हमने एएमयू के कम से कम थ्री इयर्स के पेपर हैं, तीन से चार साल के एएमयू के पेपर हैं, सीयूईटी के बाईस तेईस के पेपर जो भी हुए हैं, जो ने जो सीयूईटी के हुए हैं उसके हैं, उसमें एलएलबी का भी शामिल है। उसके बाद बच रहा है आपका क्या, CMAT के क्वेश्चन हैं। तो जितने भी एमबीए के एग्जाम्स हैं वो सारे के सारे हमने ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन जो यहाँ पे परसेंटेज के हैं, आप लोगों ने परसेंटेज की क्लास की है शुरू से लेकर अभी तक कर लिया, शीट के क्वेश्चन लगा लिए हैं। अब आप देखिए कि आपने जो पढ़ा है, जो भी आपने कॉन्सेप्ट सीखा है और जो आपको पढ़ाया जा रहा है वो कितना बेनिफिट है आपके लिए, ये पीवाईक्यू से पता चलेगा। पहला क्वेश्चन बताइए सभी लोग, पहला क्वेश्चन आप लोग पढ़िए जल्दी से, उसका आंसर करिए। इसी का आंसर आएगा वन फाइव टू जीरो। देखिएगा पहला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अमन को जो है सेवेंटी सिक्स परसेंट मार्क्स मिलते हैं, नेहा को फोर एटी मार्क्स मिलते हैं, कोई टेस्ट होता है। आगे कह रहा है कि the maximum marks of the test is equals to the marks obtained by Aman and Neha together. How many marks did Aman score in the test? मैं बार बार एक बात बताता रहता हूँ कि जब भी आप कोई क्वेश्चंस पढ़िए, ये CUET MBA का क्वेश्चन है, ये CUET MBA में पूछा गया, CUET MBA में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार तेईस का। मैंने आप बात मैंने आपसे एक बात बताई कि जब भी आप कोई क्वेश्चंस पढ़ा करिए तो ऑप्शन पर जरूर फोकस किया करिए, क्योंकि ऑप्शन पे मैं बार बार काम कराता चला आया हूँ। आप लोगों से कहा कि इस पर ध्यान भी दिया करिए। जैसे क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अमन को सेवेंटी सिक्स परसेंट मार्क्स मिले हैं, मुझे ये नहीं पता कि टोटल मार्क्स टेस्ट का कितना है, जितना भी टोटल मार्क्स होगा अमन को उसका सेवेंटी सिक्स परसेंट मिला, इतना मैं जानता हूँ। ये बताइए क्या इतनी इंफॉर्मेशन से क्वेश्चंस का आंसर निकल सकता है? बिल्कुल निकल सकता है भाई। अमन को जो मार्क्स मिला है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स को अगर देख करके आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए ये नाइनटीन फोर सा होता है, यानी आंसर जो भी होगा नाइनटीन का मल्टीपल होगा, आंसर जो भी होगा नाइनटीन का मल्टीपल होगा। एक ही ऑप्शन है जो कि नाइनटीन से कैंसिल हो रहा है, नाइनटीन एट या वन फिफ्टी टू होता है, मेरा आंसर हो गया। एक स्टूडेंट एग्जाम में गया और सेवेंटी सिक्स परसेंट देखा, अरे क्या देखा यार कि अरे सेवेंटी सिक्स मतलब नाइनटीन का मल्टीपल कर टिक की आगे निकल गया। कंपटीशन यहाँ पे होने वाला, टाइम वही बचा पाएगा जो सारी चीजें को देख करके करता है।
तो 19 के मल्टीपल को देख करके कर सकते हैं। अगर आप सॉल्व मान ले मल्टीपल, अगर मान ले ऑप्शन नहीं मिलता तो क्या करते, तो हम फिर सॉल्व करते। ये बताइए अगर अमन को 76% मार्क्स मिला है तो नेहा को कितना मिला है, सभी लोग बताइए। अगर 76% अमन को मिला तो नेहा को कितना मिला है, क्योंकि दोनों को मिला करके 100% है, क्वेश्चन में दे रखा 24% मिला है, तो नेहा को 24% मिला है टोटल का, और नेहा को मार्क्स कितना मिला है 480, यानी ट्वेंटी पर फोर परसेंट की वैल्यू 480 है, यानी कितने 20 टाइम्स ना। तो जरा बताइए 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपको क्या करना, 100 इंटू ट्वेंटी कर देंगे, ये 2000 जो मार्क्स हुआ ये टोटल मार्क्स हुआ टेस्ट पेपर का, ये 2000 क्या हुआ, टोटल मार्क्स हुआ, इसी का 76% किसको मिला है, इसी 2000 का अमन को 76% मिला है, तो 76% यहाँ से निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा 1520। तो कोई अगर सॉल्व करेंगे तो इस तरह करेंगे, और ऑप्शन से 19 के मल्टीपल को देख करके आंसर आसानी से किया जा सकता था। देखिए अमन को जो मार्क्स मिला था ना वो 76% मिला था, तो जो भी यहाँ पे टोटल मार्क्स होगा उसका 76% अमन को मिला। 76 के अंदर क्या मिल रहा है, 19, 19 फोर 76 होता है, यानी जो भी आंसर होगा उसमें 19 जरूर होगा, यानी वो 19 का मल्टीपल तो होना ही होना है, क्योंकि 19 नीचे से कैंसिल थोड़ी हो रहा है कहीं। बात समझ में आ गई कि नहीं? तो जो भी टोटल मार्क्स होगा उसका 76% का मतलब उसमें 19 जरूर आएगा, यानी 19 से वो डिविजिबल होगा। ये तो बार बार समझाया हूँ, ये इस पे मैंने अपनी क्लास भी रखी है, इस पे यूनिटरी मेथड पे, कैलकुलेशन पे, मल्टीपल गिवन कॉन्सेप्ट जो, जो पढ़ा है उसको मालूम है कि मैं कैसे बताता हूँ कि ऑप्शन से कैसे आप लोग टैकल कर सकते हैं। ये CUET MBA 2023 का क्वेश्चन था, इसको देख लिया आपने। आगे देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी आप लोगों को कराया गया था, जरा बताइए इसका आंसर क्या आना चाहिए। क्वेश्चंस पढ़िए जल्दी से, क्वेश्चंस पढ़िए जल्दी से। अरे मैं हिंदी में ट्रांसलेट कर दे रहा हूँ ना। कह रहा है इफ द प्राइस ऑफ, देखिए इसका आपको जो है ना शीट जो है मिल जाएगी, आ, आ, अब हम लोग जो है इसको सेंड कर देंगे तो आपको जो है हिंदी वर्जन साथ साथ इसकी टाइपिंग करके तब मिल जाएगी, आप टेंशन ना लीजिए। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि the price of rice falls by two and half percent, ठीक है, a person can buy nine K G more of rice for this rupees. कह रहा है इफ द प्राइस हैड, कह रहा है कि प्राइस जो है ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट जो है अगर इंक्रीज कर जाए तो जरा बताइए जितना पैसा आपके पास था यानी इतने ही पैसे में अब कितना राइस मिलेगा, ये आपसे पूछा है। बताइए क्वेश्चन कराया गया कि नहीं क्लास में, सभी लोग बताइए कैसे कितना आंसर आएगा और क्या किया जाए। ये भी टू, ये भी जो है क्वेश्चन आपका <clears throat> ये क्या है, एमबीए का, CUET MBA का क्वेश्चन है, CUET MBA 2024 थ्री। तो जो कुछ पढ़ाया जा रहा है उस पर फोकस करिए, उससे बाहर चीजें नहीं आने वाली हैं। ये सारे क्वेश्चन मैं बहुत पहले से करा रहा हूँ, इक्कीस बाईस से चल रहा है ये सारे। ठीक है, जरा बताइए क्या होना चाहिए। आपको डायरेक्ट बताया था ना, आपसे कह रहा प्राइस कितना फॉल हो रहा है, टू एंड हाफ परसेंट, तो डायरेक्ट इक्वल कर दीजिए। टू एंड हाफ में two point five percent, two point five percent equal to, चूंकि उसके फॉल प्राइस के कम होने से आपने नाइन के जी राइस ज्यादा खरीद लिया है, जिसको मैं क्या कर सकता हूँ, इसी को इक्वल कर सकता हूँ ना, याद है ना method, two one two point five percent equals to nine. अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आ जाएगा, फाइव परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एटीन। तो हंड्रेड परसेंट के लिए निकाल ले जाएंगे ना आप लोग, कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी टाइम्स। यहाँ पे ट्वेंटी टाइम्स करेंगे तो थ्री सिक्सटी आपका आ जाएगा ये। इसका मतलब है कि प्राइस फॉल कम होने के बाद आपका जो कंजप्शन है कितना है, थ्री सिक्सटी के जी कंजप्शन है। तो ये बताइए नाइन के जी बढ़ने के बाद हुआ है ना, तो जरा बताइए पहले आपका कंजप्शन कितना था, पहले कंजप्शन कितना रहा होगा, इससे नाइन के जी कम, थ्री फिफ्टी वन। यही तो कह रहा, पहले कंजप्शन आपका इतना था, अब कंजप्शन आपका दे रखा इतना है। ये क्वेश्चन मैं आपसे और कह रहा है, लेकिन यहां तक नहीं छोड़ा। देखिए एग्जामिनर ने थोड़ा सा एक बढ़ा दिया, उसने कहा अगर प्राइस वन अपॉन एट, साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन एट, अगर वन अपॉन एट क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, मैं जिससे पूछूंगा बताएगा, अगर price one upon eight increase हो जाएगा, पैसा आपके पास कांस्टेंट है यानी एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है, तो जरा बताइए कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा आपको, क्या करना पड़ेगा बोलो, प्राइस इंक्रीज कर कंजप्शन कम करना पड़ेगा। बताइए Saurabh, one by eight price बढ़ रहा है, कंजप्शन कितना कम करेंगे, सभी का मैसेज आना चाहिए, डिक्रीज करेगा कंजप्शन ना, कितना डिक्रीज करेगा ये बताइए। तो प्राइस में वन अपॉन एट का लीजिए, कह रहे हैं seven by eight, seven by eight हो जाएगा, कितना कम करेंगे ये पूछ रहा हूं, सेवन बाई एट हो जाएगा। प्राइस में वन अपॉन एट की इंक्रीमेंट है, कंजम्पशन कितना डिक्रीज करेगा, क्या किसी का मैसेज नहीं आ रहा है क्या यार, है? One upon nine, Shweta right answer. जाहिर सी बात है ए भाई, प्राइस वन अपॉन एट बढ़ेगा, कितनी कई बच्चों वाला क्वेश्चन नहीं बता पा रहे हैं ना आप लोग। तो कंजम्पशन क्या होगा, डिक्रीज करेगा। कि डिक्रीज कब होगा, जब न्यूमरेटर बड़ा हो, डिनोमिनेटर बड़ा होगा, इसमें ऐड करेंगे ना, भूल गए रूल वाला क्या ये, वन अपॉन नाइन डिक्रीज करेगा तो थ्री फिफ्टी वन का वन अपॉन नाइन जो है कंजप्शन कम हो जाएगा। थ्री फिफ्टी वन का वन अपॉन नाइन निकालिए कितना आएगा, नाइन थ्री जा twenty seven, eight nine nine nineteen eighty one, thirty nine. आपको क्या करना पड़ेगा, कंजम्पशन को कम करना पड़ेगा। आंसर बताओ कितना आ रहा है, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व।
आ गया सभी लोगों का? छोटी से थोड़ा सा बढ़ा दिया था, उसमें कुछ किया नहीं था ना। ठीक है। <coughs> आगे बात समझ में? <coughs> बताना नहीं पड़ेगा ना फिर से। चले आगे चले। हम्म। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछता है। ये क्वेश्चन तो बताइए सभी लोगों को कराया गया, इसको बताइए ये क्या है। कह रहा twenty percent off thirty percent off eight fifty plus इतना, ये तो बहुत ही आसान है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए कितना आ रहा है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्वेश्चन आप कर भी सकते हैं। फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री एटी आएगा। और इनको सॉल्व कर लिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब होता है one upon four, thirty percent का मतलब होता है थ्री अपॉन टेन और इंटू एट फिफ्टी। सभी लोग बताइएगा आंसर कितना आएगा। इसको शायद एक बार कराया गया था, जल्दी बोलिए इसका तो आंसर कितना आ रहा है, सभी लोग बताइए। हम्म, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए इसमें, थ्री एटी ऐड होगा। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, कितना आ जाएगा ऐड करने पे, four forty three point seven five सभी का आंसर आया ना, D option is right answer. ये भी आपका जो है सीयूईटी का क्वेश्चन है। हम्म, आगे देखिएगा, ये हो गया। इसको बताइए, इसको बताइए सभी लोग, सीयूईटी का क्वेश्चन है। अब आप देखिए जो आपको पढ़ाया गया है और जो एग्जाम में आ रहा है, क्या हूबहू उसी पैटर्न पे क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं। देखिएगा, कह रहा number increase by twenty percent, then again increase by twenty percent. देखिए किसका आंसर कौन करता है। उसके बाद कह रहा है, उसके बाद कह रहा है अगला, इतना इतना नहीं कहा, आगे कहा देखो, by what percent should be increase number be reduce, जो बढ़ा हुआ नंबर है उसको कितना रिड्यूस कर दिया जाए कि हम ओरिजिनल नंबर पे पहुंच जाएं, जो ओरिजिनल नंबर है। जल्दी बताइए, इसका ऑप्शन बताइए। देखिए सब लोग आंख बंद किए डी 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 लगाते चले जा रहे हैं, अब ये नहीं देख रहे हैं क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। ऐसे थोड़ी दे देगा आपको, आइए ले जाइए, है ना, मार्क्स आइए ले जाइए, ऐसे नहीं होता। क्वेश्चंस पढ़िए, अगली लाइन क्या कह रहा है उसको देखिए। ये आपसे नहीं पूछा है कि कितना परसेंट हो जाएगा, कह रहा है कि जितना हो गया है वहां से कितना रिड्यूस करने की ओरिजिनल पे पहुंच जाए, ये पूछा है। जल्दी बताइए, आंसर बताइए कितना आएगा।
इसको देखिएगा क्वेश्चन, कुछ नहीं, सबसे पहली बात यह है कि ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी परसेंट का अगर मैं इंक्रीमेंट दो बार करूँगा तो सभी को पता है कितना आएगा, इसको तो मैं बताएँ। फिर ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीमेंट करूँगा तो आप जानते हैं कि ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर्टी, आप फॉर्मूला पढ़े हैं ना, X plus Y, X Y by hundred, successive से लगाएँगे तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर्टी और twenty into twenty by hundred करेंगे तो ये आ जाएगा चार परसेंट, यानी फोर्टी फोर परसेंट आएगा इंक्रीमेंट। फोर्टी फोर परसेंट का क्या मतलब होता है? फोर्टी फोर परसेंट का मतलब होता है फोर्टी फोर बाई हंड्रेड, इसको जब कैंसिल करेंगे तो इलेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव आएगा। क्या आएगा? Eleven upon, eleven upon twenty five का इंक्रीमेंट है। आपसे कह रहा है कितना डिक्रीज कर दें कि ये ओरिजिनल नंबर पे पहुँच जाए। इलेवन बाई ट्वेंटी फाइव का इंक्रीमेंट कितना डिक्रीज करेंगे, इसी को इसमें क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, तो इलेवन अपॉन थर्टी सिक्स। आप जानते हैं कुछ लोग क्या करते हैं, अब इसको कैंसिल करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, कुछ नहीं करने की जरूरत है। आप ये बताइए, इलेवन वन जा इलेवन होता है और इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री होता है, थ्री पॉइंट कुछ आएगा। आपको पता है ना कि वन अपॉन थ्री कितना होता है, जल्दी बोलो, थर्टी थ्री परसेंट होता है ना, thirty three point three three percent होता है। लेकिन डिनोमिनेटर थ्री पॉइंट थ्री है, थोड़ा सा ज्यादा है, यानी वैल्यू थोड़ी सी क्या आएगी, कम आएगी। थर्टी थ्री से थोड़ी सी कम कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, बी ऑप्शन। ये नहीं है कि आप बैठ करके थर्टी फाइव बाई नाइन लगाने जा रहे हैं। मैं यहीं पे देख लिया कि one by by one by three, one by three का मतलब थर्टी थ्री, थर्टी थ्री से थोड़ा से कम, एक ही ऑप्शन दिख रहा था, बी ऑप्शन। ये दोनों तो ज्यादा है तो हो गए ही नहीं, ये बहुत ही कम है। Second option is right answer. <coughs> बात समझ में आ गई नहीं? ये सब भी फोकस करना एग्जाम में, बैठ करके आंसर नहीं फाइंड आउट करना है। <coughs> सर इलेवन बाई लीजिए, इलेवन बाई ट्वेंटी फाइव का अगर इंक्रीमेंट है तो कितना डिक्रीमेंट करें कि पहुँच जाए वहाँ पे ओरिजिनल पे। आपने पढ़ा नहीं, शुरू में बताए थे हमने, हमने आपसे क्या कहा था कि अगर कोई कर मान ए बी से बीस परसेंट मान ले ज्यादा है, मानी वन बाई फाइव ज्यादा है, तो मान ले तो बी ए से कितना परसेंट कम होगा, पच्चीस परसेंट। तभी तो उसके, तभी तो हम यहाँ पे ओरिजिनल पे आएँगे। बात समझ में आई कि नहीं? अगर किसी को बीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो बढ़ाने के बाद कितना कम किया जाए कि पहले पोजीशन पे आ जाए। समझो इस चीज को, बार बार बता रहा हूँ। अगर किसी को बीस परसेंट बढ़ा दिए हैं तो कितना कम करें कि फिर ओरिजिनल पे आ जाए। यही वाला क्वेश्चन है। One by six, one by five अगर बढ़ा है तो वन बाई सिक्स कम करेंगे। तो वही क्वेश्चन तो यहाँ पे कह रहा है, ग्यारह बाई थर्टी सिक्स बढ़ करके हुआ है, कितना कम करें फिर से वही आ जाए।
Eleven upon eleven by twenty five बढ़कर हुआ था, तो इलेवन अपॉन थर्टी सिक्स कम करेंगे तो ओरिजिनल पे आएँगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन सीयूईटी के हैं। देखिए सबसे पहली बात मैं एक चीज यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये क्लास प्रैक्टिस क्लास है, ये कॉन्सेप्ट की क्लास नहीं है। कॉन्सेप्ट की क्लास मैंने पूरे अच्छे तरीके से बता दिया है। तो कुछ लोगों की सर इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि सही यहाँ पे आपको समझ, आपको ये मान के चला जा रहा है कि आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। ये प्रैक्टिस सेशन है, इसको बताइएगा। कह रहा है कि एक tax if tax is charge twenty two percent जो लगता है फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड तक अगर आपकी इनकम है तो उस पर ट्वेंटी टू परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगर इससे ज्यादा है तो थर्टी फाइव परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपकी इनकम एट लाख है अगर आपके पास, तो जरा बताइए आपको कितना टैक्स पे कर रहे हैं, जल्दी बताइए सभी लोग कितना होगा। कहने का मतलब है कि ट्वेंटी टू परसेंट जो लग रहा है वो टैक्स लग रहा है कितने पे, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड तक, है ना। ये क्वेश्चन में आपसे कहा है। आगे आपसे कह रहा है, आगे आपसे कह रहा है कि जो बचा आपकी इनकम है एट लाख, तो साढ़े पांच लाख पे तो बाईस परसेंट लग गया, तो आपके पास कितना पैसा और बचा, जल्दी बताइए कितने पैसे और बच रहे हैं, एक्स्ट्रा कितना है साढ़े पांच लाख से, two point five lakh, two point five lakh. तो टू पॉइंट फाइव लाख का मतलब टू लाख फिफ्टी थाउजेंड जो पैसा है उस पर कितना परसेंट लग रहा है, थर्टी फाइव परसेंट लग रहा है। तो जरा बताइए कि कुल कितना टैक्स पे करना है, यही को इसी को सॉल्व करना है। क्या करना है, इसी को सॉल्व करना है। जल्दी बताइए क्या आंसर आएगा। क्या लगा दिया, डीएस लगा दिया जाए, डीएस लगा दिया जाए ना। ये बताइए इसका डीएस चार, इसका कितना है, इसका वन, यानी इसका डीएस तो फोर हो गया। हम्म, इसका डीएस तो क्या हो गया फोर, इधर इसका डीएस बताइए सात, इसका हो गया छप्पन, इसका तो दो हो गया ना, इसका तो दो हो गया, तो कितना आ जाएगा, जिसका डीएस सिक्स होगा वही आंसर हो। जल्दी बोलो, जिसका डीएस सिक्स होगा वही आंसर होगा। डी ऑप्शन क्या आ रहा है, D option, D option ही राइट आंसर। बात समझ में आई कि नहीं बताइए। डीएस कॉन्सेप्ट आप लगा करके क्वेश्चंस को बिना सॉल्व किए लगा सकते। देखिए इसका डीएस चार आ गया, इसका वन, फोर वन फोर, इसका डीएस फोर आ गया, five two seven into five three eight, fifty six, fifty six का मतलब टू, तो ओवरऑल डीएस कितना आ गया सिक्स। ऐड कर लीजिए, देखिए आठ, eight two ten plus five fifteen, fifteen का मतलब फाइव प्लस वन सिक्स, यही आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जिनको नहीं आ रहा मल्टीप्लाई करके कर लेंगे, जिनको डी अरे हम डीएस की क्लास कितनी बार बोले हैं, डीएस की क्लास मैंने कराया है, यूट्यूब पे प्लेलिस्ट में जब जाएँगे उस पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाकर एक बार देख लिया करिए। ना ही तो अपने पुराना भाई आप है, मल्टीप्लाई करिए, ऐड करते रहिए, बोलिए पेपर बहुत टफ आया था। एक एक स्टूडेंट आया डीएस लगा चला गया, एक लोग क्या करेंगे, करते रहिए मल्टीप्लाई, कितना क्लोज आंसर है देख रहे हैं। चलिए ये बताइए, अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन मैंने जो है इक्कीस या बाईस में शीट में कराया था। ये क्वेश्चन डिक्टो पूछा है आपके शीट में, एलएलबी का, एलएलबी में शायद पूछा है, ये सीयूईटी एलएलबी के एग्जाम में पूछा है। आप बताइए क्वेश्चन का आंसर, इसको ये भी देखिए तरीके से फिक्स पैटर्न है, इसको समझिएगा एक बार। कह रहा है कि फ्रेश फ्रेश फ्रूट है, कंटेन 68% वाटर, कोई आपका ताजा फल है उसमें 68% वाटर है। ये बताइए कौन सा आप लोग फ्रूट ज्यादा खाना पसंद करते हैं, पहले ये बताइए आप लोग जो है कौन सा फ्रूट आप लोगों को ज्यादा पसंद है? आम तो सबको पसंद होता है, आम जो है मैंगो कोई नहीं, अनार होना मैंगो। चलिए मैंगो उठा दे, अनार ऑप्शन, चलिए मैंगो ही ले लेते हैं। ये बताइए मैंगो के अंदर क्या होता है, जब आप मैंगो खाते हैं कैसे खाते हैं आप मैंगो? जब भी मैंगो किसी तरीके से खाइए उसमें आप देखेंगे कि वाटर भी कंटेंट रहता है, साथ साथ उसको पल्प भी रहता है, पल्प माने गूदा कह सकते हैं ना वो। उसमें दो चीजें रहती हैं ना, वाटर रहेगा पूरा बढ़िया, अगर आम अच्छे से आ गया है तो कैसे खा, जब आप खाते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, वाटर निकलता है कि नहीं? और साथ ही साथ जो आप मटेरियल खाते हैं उसे क्या बोलते हैं, उसे पल्प बोला जाता है। तो दो चीजें रहती हैं। क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है कि जो फ्रेश फ्रूट है उसमें 68% वाटर है। कितना वाटर है? 68% वाटर है। तो जरा बताओ उसमें पल्प कितना परसेंट है? रस निकलता है, बिल्कुल हाँ, जो रस निकलता है उसी की बात कर रहे हैं। कितना परसेंट है? 32%। ये फ्रेश फ्रूट की बात है, किसकी बात है ये? फ्रेश। ये बताइए जो ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट है आपका, उसकी कंडीशन क्या है? उसके अंदर जो वाटर है कितना परसेंट है? 20% है। तो उसके अंदर पल्प कितना होगा? पल्प ही बोलते हैं ना, कुछ और बोलते हैं? बताइएगा आप लोग, यही बोलते हैं ना। चलिए, तो इसके अंदर कितना होता है? 80%, जाहिर सी बात है। अब आपसे क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। कह रहा है कि how much dry fruit can be obtain from 100 KG fresh fruit. अगर आपके पास 100 केजी फ्रेश फ्रूट है तो उससे कितना ड्राई फ्रूट मिले, फ्रूट मिलेगा, ये आपसे पूछा है। देखिए पल्प तो पहली बात चेंज नहीं होता है, पल्प क्या होता है वो चेंज नहीं होता है। बात समझ में आई कि नहीं?
आप ये बताइए, फ्रेश फ्रूट में आप जानते हैं कि 68% वाटर है और पल्प जो आपका 32% है, तो अगर 100 केजी फ्रेश फ्रूट है तो कोई बताएगा कितना केजी पल्प उसके अंदर होगा? 100 का 32% निकाल लीजिए। 100 केजी अगर आपका फ्रेश फ्रूट है, उसमें 32% है ना पल्प, तो कितना केजी हो जाएगा पल्प उसके अंदर? आप बोलेंगे फ्रेश फ्रूट के अंदर 32 केजी होगा। सभी लोगों को पता है। देखिए अब अगर जब वो जब वो सूख भी जाएगा तो क्या वो पल्प जो रहेगा वो, वो बदल जाएगा? वाटर निकलेगा ना, पल्प तो कांस्टेंट रहेगा उसके अंदर। बात सुनिए, तो पल्प की क्वांटिटी चेंज नहीं होगी। इसका मतलब ये हुआ जब वो ड्राई हुआ तो पल्प कितना है, 80% है, आप देख रहे हैं। और 80% की वैल्यू कितनी होगी, यही 32, क्योंकि ये चेंज नहीं होता है। यानी 80% किसके इक्वल है, 32 के इक्वल है। जरा बताइए 100% कितना आ जाएगा, यहाँ से निकाल लीजिए, एट टेन जा टेन परसेंट की वैल्यू 4 है, 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 10 टाइम्स, इधर भी 10 टाइम्स 40। तो ये क्वेश्चन बहुत पूछता है आप लोगों से। अब मैं आपसे पूछता हूं, मैं आपसे पूछता हूं, आप लोग आंसर करिए। यार हम, मैं यहाँ पे क्वेश्चन चेंज करने जा रहा हूं। How much fresh fruit, fresh आपका ताजा फल, fresh fruit can be obtained from 100 KG dry fruit. बताइए 100 केजी ड्राई फ्रूट से कितने केजी फ्रेश फ्रूट मिलेगा, ये आप बताइए जल्दी से, ये आपके लिए होमवर्क, जल्दी बताइए। अगर 100 केजी ड्राई फ्रूट है उससे कितना परसेंट आपको कितना केजी आपको फ्रेश फ्रूट मिलेगा, ये बताइए। <clears throat> 60 केजी मिलेगा। तभी और बताइए, सभी लोगों का आ गया 60 केजी आ रहा है, कैसे निकलेगा? आपकी बात क्वांटिटी मैंने 0 केजी, रिशु सिंह कह रही हैं, रिशु सिंह, रिशु सिंह क्या है आप? चलिए 60 देखता हूं मैं। ये बताइए अगर ड्राई फ्रूट 100 केजी होगा उसके अंदर पल्प कितना होगा? अगर इसी क्वेश्चन में दिया होता इस तरीके से तो बताइए उसके अंदर पल्प कितना होता, जल्दी बोलो। 80 केजी होता। और पल्प की क्वांटिटी कितनी थी यहाँ पे, 32%, यानी 32% की वैल्यू अब की बार कितनी हो जाती, 80। तो यहाँ से जरा बताइए क्या निकल जाता, एट फोर जा, हम्म कितना निकलता, एट फोर जा, फोर परसेंट की वैल्यू आती 10, तो 100% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 25 टाइम्स ना, फोर परसेंट के लिए कितना, यहाँ पे 10 थी ना, तो कितना आ जाएगी, 250 के जी।
कितना आ जा रहा देखिए। हाँ इतना आ जाएगा, ढाई सौ आ जाएगा। अरे उसमें वाटर भी तो रहेगा, ढाई के जी फ्रेश फ्रूट मिलेगा पूरा, है ना। चलिए ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आपको घुमा के भी पूछ सकता है, तो आप घबरा मत जाइएगा कि ये कैसे हो रहा है। आगे चलते हैं, जल्दी से देखते हैं, थोड़ा तेज करता हूं मैं। ये बताइए, ये क्वेश्चन देखिए, जामिया में पूछा गया क्वेश्चन है, जामिया एमबीए। जामिया में थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछा है एमबीए में, हल्का सा उसका लेवल अच्छा है। जामिया क्वेश्चन पढ़िए, कह रहा है कि स्टूडेंट है उसको सिक्सटी परसेंट मार्क्स मिलते हैं पांच सब्जेक्ट में, टोटल मिला के कितने मिलते हैं, फाइव सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट मार्क्स मिलते हैं। और मार्क्स जो मिले हुए हैं उनको पांचों सब्जेक्ट में, उसका रेशियो दे रखा है ten nine eight seven six, इस रेशियो में उनको मार्क्स मिलते हैं। कह रहा है कि यदि अगर पासिंग मार्क्स जो है आपका फिफ्टी परसेंट हो ऑफ मैक्सिमम मार्क्स, जो भी मैक्सिमम मार्क्स उनको मिल रहा है उसका अगर फिफ्टी परसेंट पासिंग मार्क्स हो <clears throat> मार्क्स हो, तो कह रहा है कि and each subject has the same maximum marks, और हर, हर सब्जेक्ट में सेम मैक्सिमम मार्क्स हो, तो कह रहा है how many subjects did he pass examination, तो कितने सब्जेक्ट में वो पास हुआ। ये जामिया एमबीए का क्वेश्चन, जो लोग जामिया की तैयारी कर रहे हैं जरा जल्दी बताएं इसका आंसर क्या होना चाहिए। देखिए पांच अपना ही ले लो यार, इंटर में मान ले आप बैठे हुए हो, आपको पांच सब्जेक्ट है, तो जरा बताइए कितने कितने मार्क्स का पेपर ले लिया जाए। ऐसा मार्क्स लो ना जो ten nine eight seven six से कैंसिल हो जाए। टेन नाइन कितना होता है, नाइनटीन और twenty seven, seven thirty four और सिक्स फोर्टी, फोर्टी के मल्टीपल में कुछ ले लो। तो फोर्टी के मल्टीपल में मान लेते हैं कितने मार्क्स आपने ले लिया, चार सौ मार्क्स का पेपर, अस्सी अस्सी का पेपर होता है ना, आईसीएसई बोर्ड वाले जानते हैं। तो मान लेता हूं मैं कुछ, कुछ, कुछ भी ले लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है आप कितने मार्क्स लेते हो। इन जब इनका देखो रेशियो का जब सम का लोगे ना तो कैंसिल आउट होगा, आसानी से आपको आंसर आ जाएगा। इन सबको ऐड करने पे फोर्टी आ रहा था, मैंने फोर्टी के मल्टीपल में मार्क्स ले लिया, टोटल मार्क्स में मान लेता हूँ कि फोर हंड्रेड है। ये बताइए सिक्सटी परसेंट उसको टोटल मिला हुआ है, तो सिक्सटी परसेंट अगर टोटल मिला हो, जरा बताइए उसको पांचों सब्जेक्ट में कितने मार्क्स मिल गए, सभी लोग बताइए पांचों सब्जेक्ट में कितने मार्क्स मिल गए, आप बताएंगे दो सौ चालीस। कितने मार्क्स मिले कि नहीं आपको, कितने मार्क्स मिल गए उसको, दो सौ चालीस मिले। ये बताइए निकल नहीं जाएगा आपका, तो यहाँ पे कितना मार्क्स मिल रहा है, दस नौ उन्नीस, टोटल अगर मैं ऐड करूं कितना आ रहा है, फोर्टी यूनिट आ रहा है ना। तो फोर्टी यूनिट की वैल्यू कितनी है, टोटल मार्क्स कितना फोर्टी यूनिट, और यहाँ पे टोटल मार्क्स आ कितना आ रहा है टू फोर्टी। तो फोर्टी यूनिट की वैल्यू टू फोर्टी है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई छः। जब एक यूनिट की वैल्यू छः आ गई तो पहले वाले में कितना मिला दस यूनिट, कितना मार्क्स मिल जाएगा जल्दी बोलो, पहले में कितना मिलेगा, पहले सब्जेक्ट में कितना मिलेगा भाई? एक यूनिट की वैल्यू सिक्स आ गई है, सिक्सटी। तो पहले में सिक्सटी, अब लगातार मल्टीप्लाई करते चले जाओ। दूसरे वाले में सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, इसमें फोर्टी एट, इसमें बयालीस, फोर्टी टू, इसमें थर्टी सिक्स। इसी में देखिए फेल हो गया ना। अस्सी मार्क्स का पेपर था, फिफ्टी परसेंट चाहिए था, थर्टी सिक्स पाया, फोर्टी पासिंग चाहिए, तो चार सब्जेक्ट में वो पास हो गया, बाकी लोग बाकी में तो फेल हो गया वो। एक सब्जेक्ट में फेल हो गया, किस सब्जेक्ट में फेल हुआ? थर्टी सिक्स में तो फेल। एक बार पहले से समझा दे, एक बार पहले से समझाए सम सम। अच्छा ये देखिए कुछ नहीं था यार, हमने टोटल मार्क्स क्या ले लिया, चार सौ ले लिया। क्यों ले लिया? मैंने इसके मल्टीपल में लिया, टेन नाइन एट सेवन छः आर तीनों जब मैं चारों को ऐड कर रहा था तो फोर्टी यूनिट आया, तो फोर्टी के मल्टीपल मैंने मार्क्स ले लिया फोर हंड्रेड, क्योंकि कैंसिल करना पड़ा, एक यूनिट के लिए निकालनी पड़ती ना। तो मैं ये देख रहा था कि फोर हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट मार्क्स उसको चारों पांचों सब्जेक्ट में मिला के मिला है, तो कुल कितना मार्क्स मिला? आपने देखा कि फोर हंड्रेड का टू सिक्सटी परसेंट निकाल लिया तो टू फोर्टी मार्क्स मिला है। और पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कितना मिला हुआ है? टेन यूनिट, नाइन यूनिट, एक्स मान के भी लगा सकते हो, मैंने यूनिट मान के लगाया, आप टेन एक्स नाइन एक्स ले सकते हो, मैंने यूनिट ले लिया है। तो ten nine nineteen, eight twenty seven plus seven thirty four plus six, forty unit marks total मिला हुआ है। टोटल मार्क्स है टू फोर्टी, तो फोर्टी यूनिट की वैल्यू टू फोर्टी, एक यूनिट की वैल्यू सिक्स, टेन की सिक्सटी, नाइन की फिफ्टी फोर, सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। इसी में फेल हो गया क्योंकि फिफ्टी परसेंट चाहिए था पास होने के लिए, अस्सी में से चालीस, क्योंकि एटी एटी मार्क का पेपर है ना, तो चालीस चाहिए तो थर्टी सिक्स ही मिला इसमें, इसमें फेल हो गया वो। तो आप देख लीजिए आप किसमें फेल हैं। तो ये जामिया का क्वेश्चन था, मुझे लगता है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आगे बताइए, हो गया ना? नेक्स्ट क्वेश्चन फिर जामिया का, जल्दी बताइए। अच्छा क्वेश्चन, जामिया ने अच्छा क्वेश्चन पूछा है, ऐसा नहीं कि बहुत टफ पूछा है, वही सारी चीजें आप पढ़ रहे हैं जो आपने रेशियो में पढ़ी हैं, जो भी चीजें आपने बेसिक पढ़ी हैं, सारा का सारा वही है, कोई चीज नया नई नहीं यहाँ पे आ रही है। इसको बताइए, अच्छा क्वेश्चन ये भी है, कह रहा है कि टोटल सैलरी एबीसी की जो है वो थ्री फिफ्टी है। कितनी है? थ्री फिफ्टी है। कह रहा है इफ दे स्पेंड, अगर वो ए जो है पचहत्तर परसेंट स्पेंड कर देता है, एटी परसेंट खर्च कर देता है बी, और सी जो है फिफ्टी सिक्स परसेंट अगर अपनी सैलरी का स्पेंड कर देता है, तब कह रहा है उनकी जो सेविंग का रेशियो है ये है टेन ट्वेल्व थर्टी थ्री, इनके सेविंग का रेशियो है, तो find the salary of C. सबसे पहली बात है कि हमें यहाँ इनकी सैलरी नहीं पता ना, ना तो ए की सैलरी पता है, ना तो बी की पता है, ना तो सी की पता है। अगर हम ए की सैलरी को सपोज एक्स ले ले रहे हैं, बी को वाई ले ले रहे हैं और सी को ले ले रहे हैं जेड। ये बताइए, जिससे पूछूंगा बताएगा, आसान है।
जिससे पूछूँगा बताएगा। देखिए इधर देखिएगा, ये बताइए, जिससे पूछूँगा बताएगा। ये बताइए, अगर 75% अपनी सैलरी का एक खर्च कर देता तो बचाता कितना है? जल्दी बताओ। अगर 75% खर्च कर दिया है ने तो अपनी सैलरी का, तो कितना बचाएगा? जल्दी बोलो, कितना परसेंट? 25%। और 25% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है? तो एक्स का कितना बचाएगा? एक्स तो आपकी सैलरी है, 25% मतलब वन बाई फोर, यानी एक्स बाई फोर सेविंग करेगा। और, और सेविंग कर कितना रहा है? 10 यूनिट। कितना कर रहा है? यूनिट ले रहा हूं मैं, 10 यूनिट। तो एक्स की बताइए सैलरी कितनी आ गई? फोर उधर मल्टीप्लाई करेगा, 40 यूनिट। कितनी आ गई? 40 यूनिट आ गई। किसी कोई डाउट बताए? आ गई ना? सी इसी तरीके से बी पे आ जाइए। बी अपने सैलरी का बी अस्सी परसेंट खर्च कर देता है, बीस परसेंट बचाता है, यानी वाई बाई बीस परसेंट का मतलब वन अपॉन फाइव, तो वाई बाई फाइव बचाएगा और बचा कितना रहा? ट्वेल्व यूनिट, यानी वाई कितना, वाई की सैलरी कितनी है? 60 यूनिट। सी पे आ जाइए, सी थर्टी थ्री, छप्पन परसेंट अगर वो खर्च कर देती हैं तो बचाते कितना है? फोर्टी फोर परसेंट, है ना? फोर्टी फोर परसेंट बचाएगा। फोर्टी फोर का परसेंट का मतलब समझते हैं? जेड का जो फोर्टी फोर परसेंट का मतलब फोर्टी फोर बाई हंड्रेड करेंगे और बचा कितना रहा? थर्टी थ्री। यहाँ से कैंसिल कर लिए, फोर इलेवन जा, फोर ट्वेंटी फाइव जा, ग्यारह से तीन कैंसिल हो जाएगा, जेड की आ जाएगी पचहत्तर। कितनी आ जाएगी? पचहत्तर यूनिट। आंसर जो भी होगा बस यही काम खत्म हो जाता, सेवेंटी फाइव का मल्टीपल होगा, लेकिन नन ऑफ these they दिया इसलिए सॉल्व करना पड़ेगा। बताइए सभी लोग, काम आसान होगा कि नहीं? सबको ऐड कर लो। टोटल, टोटल पैसा कितना आपके पास है? थ्री फिफ्टी, चालीस, साठ, सौ और एक सौ पचहत्तर यूनिट टोटल बन रहा है। तीनों की सैलरी ऐड करो, forty unit, sixty unit, seventy five unit, कितना यूनिट बन रहा है टोटल सैलरी? One seventy five. One seventy five unit की वैल्यू थ्री फिफ्टी, वन यूनिट की वैल्यू टू, सेवेंटी फाइव यूनिट की value seventy five into two, one fifty. ये तो आप जानते ही हैं। तो वन फिफ्टी मेरा आंसर आ जाएगा। मुझे लगता है किसी को कोई डाउट नहीं रहा, पूरा बिल्कुल अच्छे से मैंने समझा दिया, एकदम बारीकी तरीके से, आराम से ऐसे ऐसे करना है, एक मिनट में कर देंगे, कोई बात नहीं। आ गया? जल्दी बताइए, आगे चला जाए। तो जामिया की जो तैयारी कर रहे हो क्वेश्चंस को एक बार देख लें क्या क्या पूछता है। ये भी जामिया का क्वेश्चन, जल्दी बताइए, ये भी जामिया एमबीए।
जल्दी बताइए। कह रहा है थर्टी परसेंट, देखिए एक बाइक का कॉस्ट इतना है, पहले थर्टी परसेंट उसमें क्या वो उसकी वैल्यू जो है डिक्रीज करती है पहली साल, उसके बाद ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी परसेंट लगातार डिक्रीज करती है। जरा बताइए ये सब तीन साल बाद उसकी बाइक का कॉस्ट क्या होगा? क्वेश्चन नहीं कराएगा, जरा बताइए तो, कराया नहीं गया है। पहले थर्टी परसेंट डिक्रीज करा दीजिए, थर्टी परसेंट मतलब समझते हैं, जल्दी बोलो, फ्रैक्शन वैल्यू बोलो, थ्री बाई टेन। अगर दस है तो तीन कम हो गई, कितनी हो गई? सेवन। आप देखिए ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज का मतलब पांच से कितनी होगी, फाइव से फोर, फिर फाइव से फोर, यही तो हुए। ये आपका इनिशियल है, आपका फाइनल है। सबसे पहले बताइए आंसर, तो इनिशियल कितनी दे रखी है? दस पचास, टू फिफ्टी यूनिट ना, टू फिफ्टी की वैल्यू दे रखा है, कितनी इनिशियल कितनी है? फोर्टी एट थाउजेंड। आपसे पूछा क्या, फोर फोर जा सिक्सटीन और टू सेवन, one hundred twelve unit की वैल्यू बताओ। सभी लोग आंसर करिए, सभी लोग आंसर करिए, डीएस लगाइए, कुछ भी लगाइए, आंसर बताइए। वो एक सौ बारह यूनिट की वैल्यू बताइए, टू फिफ्टी से डिवाइड करिए सभी लोग। आंसर पहली बात सात का मल्टीपल भी होगा, सात सभी कट रहे हैं ना। हम्म। क्या आ रहा आंसर? सभी लोग, सभी लोग आंसर बताइए क्या आ रहा है। वेरी गुड, हाँ तो क्या आंसर आ जाएगा आपका? Two one five zero four. तो C option is right answer. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एमयू एमबीए 2022। जो भी लोग एमयू की तैयारी कर रहे हैं जल्दी बताएं, इसका आंसर सभी का आना चाहिए, सभी का आंसर आना चाहिए, क्योंकि आप ये सब ये सब क्वेश्चंस क्लास में कराए गए हैं। जल्दी बताइए। आपसे कह रहा है two number are respectively thirty two percent and twenty percent less than, मैंने एकदम क्वेश्चन सेम टू सेम ही कराया था, लेस देन, हल्का बट नंबर चेंज रहा होगा, less than a third number. तो बताइए कि सेकेंड नंबर फर्स्ट का कितना परसेंट है। इसमें कुछ लोगों को बहुत सारी चीजों का डाउट भी है, उसको मैं अभी क्लियर कर दूंगा कि क्या क्या पूछ सकता है। देखिए तीन नंबर्स आपके पास हैं, एक first number, second number and third number. अगर थर्ड नंबर आपका हंड्रेड है, आपसे कह रहा है कि जो पहला नंबर है वो थर्टी टू परसेंट लेस है, हंड्रेड से थर्टी टू परसेंट निकालेंगे थर्टी टू आएगा, हंड्रेड में से थर्टी टू माइनस करेंगे तो सिक्सटी एट आ जाएगा। और दूसरा बीस परसेंट लेस है, यानी हंड्रेड माइनस बीस ट्वेंटी कर लीजिए, एट्टी आ जाएगा। ये क्वेश्चन आपसे हो गया कि पहला नंबर सिक्सटी एट है, ये एट्टी है, ये आपका हंड्रेड है। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि what, what percent is the first of the second. ध्यान से सुनो, what percent is the first of the second, यानी फर्स्ट सेकंड का कितना परसेंट है। कह रहा है कि ये जो फर्स्ट है ये इसका कितना परसेंट है, what the first for the second, नहीं, इसका नहीं, इसका कितना पर सेकंड का कितना परसेंट है। ये जो फर्स्ट नंबर है सेकंड का कितना परसेंट है, जिसका पूछ रहा है ना उसको नीचे लाना, जिससे कंपेरिजन करना है। तो फर्स्ट है आपका सिक्सटी एट, सुनो ध्यान से, फर्स्ट है सिक्सटी एट, पूछा है ऑफ सेकंड, सेकंड का कितना परसेंट है, तो ऑफ सेकंड का मतलब सेकंड वाला नीचे आएगा।
कितना परसेंट है इंटू हंड्रेड। आप देखिए इसको देख करके यहीं पे आंसर आ जाता सिक्सटी एट के अंदर क्या माया जा रहा है, सेवनटीन, यानी आंसर जो भी होगा सेवनटीन का मल्टीपल होगा। एटी फाइव परसेंट मेरा आंसर हो जाएगा, एटी फाइव परसेंट मेरा आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से मैं आपसे यहाँ पे और भी पूछ सकता हूँ, ये बताइए सेकंड फर्स्ट का कितना परसेंट है, सेकंड नंबर फर्स्ट नंबर का कितना परसेंट है, तो क्या कैसे निकालते हैं आप, क्या लिखते हैं, जल्दी सभी लोग मैसेज करिए। अगर यही पूछा होता कि what percent is the second of the first, what percent is the second of the first, हाँ eighty by sixty eight, very good, eighty by sixty eight, very good, eighty by sixty eight. अब एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ही तो ये हो गया, दो और बनेंगे। ये बताइए कि फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर से by what percent first number is more than second number, कितना परसेंट ज्यादा है फर्स्ट, सॉरी कितना परसेंट कम है जो है फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर से, by what percent first number is less than second number, first number second number से कितना लेस है, जल्दी बोलो। अरे खाली इतना बताओ कैसे क्या लिखोगे तो निकल ही जाएगा। आप हाँ देखेंगे फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर से लेस है कितना, सिक्सटी एट है, एट्टी है, ट्वेल्व लेस है। सेकंड नंबर से कंपैरिजन सेकंड नंबर से पूछ रहा कितना, तो second number twelve by eighty into hundred कर देंगे। आपसे ये भी पूछ सकता है कि second number by what percent second number is more than first number, ये भी बताइए, ये भी बताइए, ये भी बताइए जो मैं पूछा by what percent second number is more than first number, हाँ twelve by sixty eight, very good. अब जो जो बात कह रहे थे हमको बहुत कंफ्यूजन होता है कि क्या क्या होता है, उनको अब तो दिक्कत नहीं आएगी ना, अब तो नहीं दिक्कत आने वाली है, बताइएगा। तो मैं चल रहा हूं आगे, मैंने आपको समझा दिया कि बाय काउंट किससे ज्यादा है, कितना परसेंट है। ये चार टाइप के क्वेश्चन जो पूछते हैं। प्रिया मिर्जापुर, क्या मिर्जापुर, चलिए आगे चलते हैं। इसको बताइए, ये क्वेश्चन देखिए कौन बताता है, इसका आंसर क्या आएगा। लीजिए कोई कोई पूछ लिया, क्या पूछा है, रुक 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 जाइए। चलिए आप लोग क्वेश्चन लगाइए जल्दी से, वाला आंसर बताइए, सभी लोगों का आना चाहिए, जितने भी लोग हैं पढ़ लियो हमसे। सर बस कंफ्यूजन हो रहा है कि कहीं आप जैसे वन बाई नाइन का कहीं टेन एट बाई वो मैं एट बाई टेन जो लेता हूँ, one by nine, one by nine का एट बाई टेन नहीं लेता हूँ। जब कोई चीज कहता है, अब आप कोई क्वेश्चन का पैटर्न देखिए ना क्या कह रहा है, वन बाई एट का एट बाई नाइन क्यों लेते हैं, उस क्वेश्चन जरा पढ़िएगा एक बार, तब समझ में आपको आएगा।
इसको बताइए क्वेश्चन, बड़ा अच्छा क्वेश्चन बताइए तो इसका। देखिए अभी तक आपसे पेपर में क्या पूछता था, हाँ आशीष का राइट आंसर। अभी तक क्वेश्चन में क्या पूछता था कि भाई एक नंबर अगर एक्स परसेंट इंक्रीज कर दिया जाए, फिर एक्स परसेंट डिक्रीज कर दिया जाए, तो वो नंबर कितना परसेंट डिक्रीज हो जाता है? पहली बात तो डिक्रीज होगा, और कितना होगा, एक फॉर्मूला लिखा था, किसी को याद है जल्दी मैसेज करिए तो। जो फॉर्मूला लिखा था अगर एक्स परसेंट इंक्रीज कर दिया जाए, एक्स परसेंट डिक्रीज कर दिया जाए, तो ओवरऑल पहली बात डिक्रीज होता है और कितना होता है, जल्दी बताइए। अरे फॉर्मूला पूछ रहा हूं ना। हाँ very good Abhinav. X square by hundred क्या होता है? X square by hundred percent decrease होता है, ये आप जानते हैं। तो टेन परसेंट है तो टेन स्क्वायर बाई हंड्रेड करेंगे, टेन का स्क्वायर हंड्रेड बाई हंड्रेड करेंगे तो आ जाएगा हमारा वन परसेंट डिक्रीज। क्या आ जाएगा? वन परसेंट डिक्रीज, यही तो आएगा। आप ये चीज तो जानते ही हैं। अब क्वेश्चन इसने यहां तक नहीं पूछा, एक परसेंट ऑप्शन नहीं दिया, ऐसा भी क्वेश्चन इसने पूछा है ने, लेकिन अब ऐसे नहीं पूछा। उसने कहा कि भाई द, ऐसा करने से कह रहा कि the number so obtain is ten, जो नंबर आपको मिलता है एक परसेंट डिक्रीज करने के बाद वो ओरिजिनल नंबर से दस लेस है, है ना? क्या आपका है? दस लेस है। तो सबसे पहली बात यह है कि ओरिजिनल नंबर और आपका जो नंबर मिल रहा है उनके बीच गैप कितने का है? एक परसेंट का गैप, एक ही परसेंट का डिफरेंस है। और कितना लेस है फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर से? टेन, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितनी है? टेन, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन थाउजेंड। इतना ही करना था, एक परसेंट इक्वल्स टू टेन। आप ऐसे भी कर सकते हैं, मान लेते हैं कि नंबर आपका क्या है, हंड्रेड है, एक परसेंट लेस होकर के कितना हो जाएगा? नाइन्टी नाइन। कितने का गैप आ रहा है नंबर में? एक यूनिट का, और एक यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है? टेन, तो हंड्रेड यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? थाउजेंड। तो लेकिन आपको डायरेक्ट पता चल रहा है कि एक परसेंट का डिफरेंस है और डिफरेंस दे रखा है टेन, तो one percent equals to ten, hundred percent equals to one thousand. आगे चला जाए, एक आगे चला जाए, एक परसेंट का डिफरेंस था ना दो नंबर में, ओरिजिनल और फाइनल नंबर में, और वैल्यू दे रखा है कितने का डिफरेंस है, नंबर में दिया है टेन का, तो यानी one percent equals to ten. इसको बताइए सभी लोग, ये CMAT का क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, CMAT का क्वेश्चन बताइए। कह रहा है in local election between two candidate one, एक को फिफ्टी फाइव परसेंट मिलता है टोटल वैलिड वोट का, और वो कह रहा है कि वो डिक्लेयर कर दिया जाता है विनर हो गया वो, और फिफ्टी परसेंट जो है फिफ्टीन परसेंट वोट इनवैलिड थे। कह रहा है कि टोटल नंबर जो ऑफ वोट पड़ा है इतना पड़ा हुआ है, इतना vote total number of vote poll हुए हैं। कह रहा what were the valid vote of the loser candidate, जो कैंडिडेट हार गया उसको कितना वोट मिला है। क्या क्वेश्चन जल्दी बताइए आप लोग, मैंने बहुत क्वेश्चन कराया इस पे, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या आना चाहिए। हार जीत का जो फैसला होता है ना, पहली बात वैलिड वोट पे होता है। आप हमको ये बताइए, जिससे पूछूंगा, अगर 55% परसेंट वैलिड वोट का उसको मिला है, हारे वा, जीते वाले कैंडिडेट को, तो हारा वाला कितना पाया होगा वैलिड वोट का? 45 परसेंट। तो सबसे पहले ये बताइए 15,200 टोटल वोट है, इसमें से पंद्रह परसेंट वोट जो टोटल है उसमें का पंद्रह परसेंट वोट तो क्या हो गया, जल्दी बोलो क्या हो गया, इनवैलिड हो गया। तो जब वो इनवैलिड हो गया पंद्रह परसेंट, तो कितना परसेंट वैलिड है ये बताइए, एट्टी फाइव परसेंट। यानी जो टोटल वोट है इसका एटी फाइव परसेंट ही वैलिड है। ये जो निकल के आएगा फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड का एट्टी फाइव परसेंट, ये वैलिड वोट निकल के आएगा। कह रहा है कि वैलिड वोट का कितना परसेंट आपको लूजर कैंडिडेट को मिला जो हारा है। आप जानते हैं जो जीता हुआ कैंडिडेट है उसको फिफ्टी फाइव परसेंट मिला है, तो जो हम, जो चुना, जो इलेक्शन हार गया उसको कितना परसेंट मिला होगा, सभी लोग बताइए। अगर जीतने वाला फिफ्टी फाइव परसेंट पाया है तो हारने वाला कितना पाया, फोर्टी फाइव परसेंट। बेसिक सी बात है। तो इसी का ये टोटल वैलिड वोट आया है, ये इस और वैलिड वोट का फोर्टी फाइव परसेंट वोट मिला है हारे हुए कैंडिडेट को। ये बताइए ऐसे कितने लोग हैं जो बिना सॉल्व किए ऑप्शन से कर सकते हैं, जल्दी बताइए। सबसे पहली बात आंसर जो भी होगा नाइन का मल्टीपल होगा। देखिए फोर्टी फाइव में नाइन पाया जाता है, नाइन का मल्टीपल होगा। ये ऑप्शन गया, ये ऑप्शन गया, ये भी ऑप्शन कितना है, ये भी नाइन का मल्टीपल है, ये भी नाइन का मल्टीपल है। अब बताइए अब क्या करेंगे, दोनों नाइन का मल्टीपल है तो फिर क्या कर सकते थे, हम्म आंसर जो भी होगा 85 को देखिए 17 का मल्टीपल होगा, और 17 का मल्टीपल देखिए नहीं है, 17 फोर या 68, आगे 40 आ जाएगा, 17 से नहीं कटेगा, ये आंसर हो गया। तो C option is right answer. तो आंसर जो भी होगा सबसे पहली बात किसका मल्टीपल होगा, 17 और किसका होता है निकाल लीजिएगा, हम्म और नाइन का मल्टीपल, 17 और नाइन के मल्टीपल को देख के लगा सकते हैं, या तो आप कर सकते हैं, आपको सॉल्व करना है तो आपके पास टाइम है तो आप टाइम करिए, सॉल्व करिए, ये सब ये सब चीज सीखिए। अगला बताइए, कह रहा प्राइस ऑफ बुक पहले 25% डिक्रीज कर गई है, दे इंक्रीज करके 20%। जरा बताइए कि कितना नेट चेंज होगा, जल्दी बताइए, सक्सेसिव लगाइए जल्दी से। तो 25% डिक्रीज का मतलब क्या होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव प्लस इंक्रीज कितना हुआ 20, तो प्लस माइनस तो माइनस आएगा 25। हालांकि ये ओरल हो जाएगा, मैं लगा भले रहा हूं। यहाँ पे कितना आएगा माइनस फाइव, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ पे कितना आ रहा है जल्दी बताइए, यहाँ पे भी फोर फाइव जा फाइव आ रहा है, तो माइनस फाइव माइनस फाइव कितना, माइनस टेन परसेंट। माइनस का मतलब होता है डिक्रीज कर रहा है, यानी टेन परसेंट क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। सभी लोगों का आंसर आ गया, सभी लोगों का आंसर आ गया ना, टेन परसेंट। अच्छा ये बताइए, मैं उल्टा कर दूं, अगर मैं इसे पूछ लूं कि ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज कर दिया गया है और ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज कर दिया गया, तब बताइए, तब बताइए क्या आएगा।
ओरली हो जाएगा यार, तब क्या ना ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी, इधर फाइव आएगा उधर माइनस फाइव आ जाएगा, जीरो, नो चेंज, तब ये ऑप्शन हो जाता है, इसलिए ऑप्शन घुमाया था, तब ये ऑप्शन हो जाता आपका। बात समझ में आ गई? तो अगर इसी क्वेश्चन में आपसे ये पूछ लिया होता ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज कर दिया होता और आपसे क्या कर दिया होता है, बीस परसेंट डिक्रीज किया होता, तो नो चेंज आ जाता। ये सब चीजों से तैयार रहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, एमयू क्वेश्चन है। ए अगर ए की इनकम अगर टेन परसेंट ज्यादा है, वन अपॉइंट टेन क्या है, बी से ज्यादा है, तो बी ए से कितना कम है, जल्दी बताइए एमयू वाले। अगर ए ए की इनकम बी से वन बाई टेन ज्यादा है तो बी ए से कितनी कम इनकम है बी की, एक लाइन में तुरंत कम पूछा है, आंसर बताइए। आप लोग रुक क्यों रहे हैं? बिल्कुल राइट, क्या करना है, इसी में ऐड कर लो यार, इनकम कम होगी तो ऐड करो, one upon eleven, one upon eleven का मतलब nine one by eleven percent. Pen free करना है, इसमें पेन ऑन नहीं चलाना है, ये सब क्वेश्चन पेन चलाने वाले नहीं है। वन बाई टेन का इंक्रीमेंट है तो वन बाई इलेवन का डिक्रीमेंट होगा। वन बाई इलेवन की वैल्यू आपको ओरली पता होना चाहिए, nine one by eleven percent. अगला देखिएगा, कह रहा फ्रूट सेलर कह रहा है कि कुछ मैंगो खरीदता है जिसमें टेन परसेंट जो है वो खराब निकल जाते हैं, तो जो बचता है he sold off forty six whole two by three percent of the rest, जो बचे उसमें से उसने इतने इतने परसेंट को सेल कर दिया। एमयू का क्वेश्चन ये भी है। तो आपसे कह रहा है, कह रहा है कि he sell, he still has, sell करने के बाद भी उसके पास वन नाइनटी टू मैंगोज बच जाता है, तो बताइए टोटल नंबर ऑफ मैंगो कितना है, ओरिजिनली शुरू में कितना था, मुझे कोई बताएगा? <clears throat> मान लेते हैं कि हंड्रेड मैंगोज टोटल था, कितना था, हंड्रेड था, उसमें से टेन परसेंट खराब हो गया, जरा बताइए, जरा बताइएगा टेन परसेंट खराब निकल गया तो कितना बचा? जल्दी मैसेज करिए, सब आप लोग बताएँगे, मैं नहीं बताऊँगा। अगर टेन परसेंट रोटेन है तो कितना बचा, नाइन्टी, कितना बचा, नाइन्टी। अब कह रहा है नाइन्टी का इतना परसेंट, ये बताइए, अब इसको देख के डर मत जाइएगा, forty six whole two by three percent की फ्रैक्शन वैल्यू बोलो, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू जल्दी से बताइए कितनी आएगी, जल्दी बताओ कितनी आएगी, सेवन बाई फिफ्टीन, कितनी आ गई, सेवन बाई फिफ्टीन। तो जरा बताइए सेवन बाई फिफ्टीन इसका जो है सेवन बाई फिफ्टीन उसने सेल कर दिया, कितना सेल कर दिया जल्दी बताइए, फिफ्टीन सिक्स या नाइनटी यानी फोर्टी टू, फोर्टी टू क्या हो गया, नाइनटीन का सेवन बाई फिफ्टीन निकालेंगे तो फोर्टी टू आएगा, है ना, तो फोर्टी टू सेल कर दिया तो बचा कितना, फोर्टी एट। जल्दी बोलो कितना बचेगा, फोर नाइनटी में से फोर्टी एट आपने बेच दिया तो कितना बचा, फोर्टी एट। और बचा हुआ मैंगो दे रखा है वन नाइनटी टू, तो 48 की वैल्यू 192 है, कितना टाइम्स? फोर टाइम्स। तो 100 की यूनिट बताइए, 100 की वैल्यू बताइए। जैसे जैसे क्वेश्चंस में कहा था वैसे वैसे करते चले जाइए, बिल्कुल आसान कैलकुलेशन है, दो सेकंड तुरंत आंसर आ जाएगा, कुछ करना ही नहीं था। ठीक है, आगे समझ में? कहीं पे या कोई बड़ी कैलकुलेशन नहीं है, कोई डेसिमल नहीं, कुछ नहीं, डायरेक्ट करते हैं। हंड्रेड था, दस खराब था, नाइनटी, नाइनटी का सेवन बाई फिफ्टीन बेच दिया, बयालीस बेच दिया, फोर्टी टू, फोर्टी एट बचा, फोर्टी एट की value one ninety two, four time सौ की वैल्यू चार सौ, मेरा आंसर हो गया। इतना ही करना है। जो जो क्वेश्चन में दे रखा था हमने वैसे वैसे कर दिया। इसको बताइए, कह रहा rectangle what change percent percentage में एरिया ऑफ रेक्टेंगल में, अगर ये तो यार दो सेकंड बताइए सही इसका आंसर। तो कह रहा है कि लेंथ और ब्रेथ दोनों को पांच परसेंट क्या है, लेंथ को पांच परसेंट बढ़ा रहा है, ठीक है, और ब्रेथ को पांच परसेंट इंक्रीज है, लेंथ को घटा रहा है, ब्रेथ को पांच परसेंट क्या कर दे रहा है, उसकी ब्रेथ को बढ़ा दे रहा, माने एक को बढ़ा रहा पांच परसेंट, एक को घटा रहा पांच परसेंट। जरा बताइए एरिया में क्या चेंज आएगा? फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट है, फिर फाइव परसेंट का डिक्रीमेंट है, या फाइव परसेंट पहले डिक्रीज कर रहा फिर फाइव परसेंट बढ़ा दे रहा है। एक्स वाई से लगा दो तब भी लग जाएगा। माइनस फाइव प्लस फाइव, फिर माइनस आ जाएगा ना, five into five by hundred, ये तो कट जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड यानी zero point two five percent negative आएगा, डिक्रीमेंट होगा। और फॉर्मूला भी जानते हो, x square by hundred percent का क्या होगा, डिक्रीज होगा। बता चुका हूं मैं इस क्वेश्चन को, सेम ये भी पूछा है। तो यानी पांच का स्क्वायर करिए, ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड करिए, कितना आ जाएगा, zero point two five percent आपका डिक्रीज हो जाएगा। ये सब बेसिक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, मुझे लगता है तो बाएं हाथ का खेल हो गया होगा। अगला बताइए, सेवन परसेंट ऑफ किस नंबर का सेवन परसेंट थर्टी फाइव होगा? ये बैठ के सॉल्व मत करिएगा जा करके, है ना, डायरेक्ट ऑप्शन देख के बता दीजिए कितना होगा। फाइव हंड्रेड का, फाइव हंड्रेड का सेवन परसेंट थर्टी फाइव होता है। वहां बैठ करके एक्स मान के सॉल्व मत करने लगिएगा। इसको बताइए, इसको बताइए, कह रहा the difference of the square of two number is eighty percent of the sum of their square. दो नंबर हमें दो नंबर नहीं पता। अब उसमें देखकर मैं ऑप्शन से लगाऊं तो मैं इसको ऑप्शन से भी कर सकता हूं। सबसे पहले कह रहा है difference of the square of the two number. अगर देख रहे हैं इस नंबर को पहला नंबर कम और दूसरा नंबर ज्यादा है, जब स्क्वायर करेंगे तो टू का स्क्वायर फोर आएगा, इसका ट्वेंटी फाइव आएगा, तो डिफरेंस में देखिए नेगेटिव आएगा, तो इसको आप रहने दीजिए। ये भी देखिए फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर से लेस है तो ये भी रहने दीजिए। इन दोनों में वेरीफाई कर लीजिए, जो क्वेश्चन कह रहा है उसी कंडीशन को वेरीफाई करिए। कह क्या रहा है, कह रहा है कि पहले नंबर और दूसरे नंबर के स्क्वायर का डिफरेंस, तो फाइव का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा ट्वेंटी फाइव, और टू का स्क्वायर करेंगे कितना है फोर, तो ट्वेंटी फाइव में से फोर जाएगा कितना ट्वेंटी वन।
जब इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर का सम करेंगे, ट्वेंटी फाइव प्लस फोर कितना आएगा, ट्वेंटी नाइन। क्या ट्वेंटी नाइन जो सम आता है, क्या उसका एट्टी परसेंट जो है ट्वेंटी वन है? क्वेश्चन देख, ये तो कहा है कि स्क्वायर के सम का एट्टी परसेंट जो है डिफरेंस का स्क्वायर होना चाहिए जो नंबर होगा। ये तो नहीं है ना, ट्वेंटी नाइन का एट्टी परसेंट लेंगे तो ट्वेंटी वन थोड़ी आएगा। ये दोनों चला ही गया, ये होगा नहीं, ये आंसर हो जाएगा। इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, वन का स्क्वायर होता है वन, नाइन माइनस वन करेंगे एट, एट। अच्छा अब थ्री का स्क्वायर होता है वन, नाइन, वन का square one, nine plus one करेंगे टेन, टेन का जब एट्टी परसेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, एट। देखिए एट आ रहा है कि नहीं, वेरीफाई हो गया, ये मेरा आंसर हो गया। एक तो मैंने ऑप्शन से वेरीफाई कर दिया। एक क्या कर सकते हैं आप, मान लीजिए कि नंबर आपका एक्स है, दूसरा नंबर वाई है, जैसे आप लगाते हैं क्लास टेंथ में, तो क्या करते हैं, इसके स्क्वायर और इस दोनों नंबर के स्क्वायर का जो डिफरेंस है वो इक्वल है। एटी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है फोर बाई फाइव, दोनों नंबर के स्क्वायर का सम, यही तो दिया हुआ है, सॉल्व कर लीजिए। X square minus Y square हो जाएगा, पांच से मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये फाइव वाई स्क्वायर हो जाएगा, इधर four x square plus four y square. X को इधर लाएंगे तो फाइव एक्स स्क्वायर में से फोर एक्स स्क्वायर जाएगा तो एक्स स्क्वायर बचेगा, equals to minus five y square जब उधर जाएगा तो four y square plus five square nine y square आ जाएगा। X square by y square की वैल्यू नाइन आएगी, एक्स बाई वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर रूट लग जाएगा नाइन के ऊपर तो थ्री आ जाएगी। X by y three by one लिख सकते हैं या थ्री रेशियो वन। तो अगर आप सॉल्व करेंगे तो ऐसे करेंगे, ऑप्शन से वेरीफाई करेंगे तो ऐसे करेंगे, जैसा मन करे आप वैसा कर लीजिए। तो थ्री इस टू वन मेरा आंसर आ जाएगा। तो जैसा क्वेश्चन में मैंने कहा तो वैसे उसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं। इसको बताइए, कह रहा है कि a father gives one percent his income, his monthly salary to two sons. अच्छा, एक फादर जो है अपने जो है जो भी उनकी सैलरी है उसका जो है एक परसेंट जो है अपने बच्चों को दे दे रहे हैं कि जाइए तुम लोग पॉकेट खर्च करिए। आप लोगों को मिलता ही होगा, आप लोग मिलता नहीं है, आपके पापा वापा होंगे, जितनी भी मान इनकम आती है मंथली उसमें से कितना परसेंट मिलता है, जितना भी परसेंट दे देते होंगे आपको दे देते होंगे, जाइए आप इसको खर्च करिए। हुआ क्या है देखिए, हमें फादर की इनकम नहीं पता है ना, कह रहे नहीं मिलता है। अच्छा इधर देखिएगा, मान लेते हैं कि फादर की इनकम कुछ है, जो भी फादर की इनकम होगी उसका वन परसेंट वो अपने दो बच्चों में देता है। एक ये है, ए, ए भाई साहब हैं, ये बी भाई साहब हैं। तो कह रहा है कि एक परसेंट देता है सिर्फ, अगर वो बीस हजार कमाएगा तो सिर्फ एक परसेंट देगा, माने एक हजार रुपए देगा बस।
है ना। इधर देखिएगा, कह रहा है कि जो बड़ा वाला सन है उसको जितना भी पैसा मिलता है उसको एट्टी परसेंट मिलता है। जैसे मान लें सौ, अगर सौ रुपए मिल रहा है तो एट्टी रुपीज बड़े वाले को मिलता है। ये भी घर में भी चलता था, ये एट्टी परसेंट जो है बड़े वाले को मिलता है, छोटे वाले को कितना मिल जाएगा, ट्वेंटी परसेंट, जाहिर सी बात है। तो जो बड़े वाले भाई साहब थे उनको एट्टी परसेंट मिला, तो वो क्या किए कि एटी परसेंट का एट्टी परसेंट खर्च कर डाले, इतने बड़े खर्चीले थे। एटी परसेंट का एटी परसेंट ही, एटी का एटी पर, एटी परसेंट का एटी परसेंट खर्च कर देंगे तो कितना कितना परसेंट मिलेगा आपको, जल्दी बताइए तो कितना मिलेगा। एटी का एटी परसेंट आप खर्च कर देंगे तो सिक्सटी फोर परसेंट आपका जो है खर्च हो जाएगा। कितना हो जाएगा, खर्च हो जाएगा। तो जब सिक्सटी फोर परसेंट आपका खर्च हो गया जो बड़े वाले थे, तो उनके पास कितना परसेंट पैसा बचा, सिक्सटीन परसेंट। तो उनके पास जो सिक्सटीन परसेंट पैसा बचा, और कितना क्वेश्चन में दे रखा कितना रुपए सेव करता है वो, बीस रुपए एक महीने में। तो यानी सिक्सटीन परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी है। तो जरा बताइए, अगर मैं यहाँ से निकालूं, फोर फोर जा फोर फाइव जा आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट को निकाल लीजिए कितना आएगा, पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यूनिटरी मेथड तो आपको पता ही होगा। तो पता चला कि वन ट्वेंटी फाइव रुपीज जो है उनको मिला। हंड्रेड परसेंट समझते हैं, हंड्रेड परसेंट ये क्या, हंड्रेड परसेंट ये जो आया है, इन दोनों की जो इनकम आई ना, दोनों को जो पैसा मिला है वो वन ट्वेंटी फाइव मिला है। कोई बताएगा कि ए को कितना मिला, बी को कितना मिला, जल्दी बताइए। अगर दोनों लोग मिलकर के एक सौ पच्चीस पाए हैं तो ए को कितना मिला है, बी को कितना मिला है, जल्दी बताइए। वन ट्वेंटी फाइव का एट्टी परसेंट ए को मिला होगा, कितना आएगा वन ट्वेंटी फाइव का एट्टी परसेंट, सौ रुपए आएगा। ए को हंड्रेड रुपीज मिलेगा और बी को पच्चीस मिलेगा, ध्यान लीजिएगा। चलिए इधर आ जाइए, ये तो मैंने बता दिया। ये देखिए, ये जो पैसा आया एक सौ पच्चीस रुपए जो दोनों को मिला है, वो फादर के इनकम का कितना परसेंट है, वन परसेंट, यानी वन परसेंट की वैल्यू दे रखा one twenty five, hundred percent की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बारह हजार पांच सौ रुपए वो महीना कमाते थे, एक सौ पच्चीस रुपए दोनों देते थे अपने बच्चों को, और जो बड़े वाले थे उसमें से वो कितना खर्च कर देते थे, कोई बताएगा? उसका एट्टी परसेंट जितना सौ है, है ना, तो आप निकाल लीजिएगा कितना कितना था। आगे चला जाए, चलिए। हाँ, अस्सी रुपए खर्च कर देगा, बीस बचाएगा। ये यार क्वेश्चन तो ज्यादा बचा हुआ है, यदि थोड़ा थोड़ा तेज करिए तो थोड़ा स्पीड बढ़ाता हूं मैं इसको, बताइए जल्दी से। टॉम की सैलरी जो है वन, टॉम की salary is one fifty percent of John salary, John की salary is eighty percent of Steve salary. ये दे दी गई। ये तीनों लोग देखिए कहाँ कहाँ के हैं, ये टॉम्स हैं, टॉम्स हैं ये, ये जॉन है जॉन, जॉन ये कौन है? Steve Smith. क्या कहेंगे इनको आप, स्टीव स्मिथ? चलिए ये टॉम्स हो गए, स्टीव स्मिथ। ये बताइए क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखिए क्या कह रहा है। जॉन की जो salary eighty percent of Steve Smith, Steve की सैलरी का, अगर इसकी सैलरी हंड्रेड है स्टीव की, तो जॉन की सैलरी कितनी है? जल्दी बताइए, जॉन की कितनी है? जॉन की सैलरी जो है इसका एटी परसेंट है, यानी एटी है। और टॉम की जो सैलरी है वो जॉन की वन फिफ्टी परसेंट है। वन फिफ्टी परसेंट मतलब समझ रहे हैं, वन फिफ्टी परसेंट मतलब थ्री बाय टू टाइम्स, यानी क्या निकालेंगे, यानी कितना है थ्री बाय टू टाइम्स करेंगे इसका, एट्टी का थ्री बाय टू टाइम्स करेंगे यानी वन ट्वेंटी। एट्टी का वन फिफ्टी परसेंट करेंगे तो वन ट्वेंटी आएगा। एट्टी तो एट्टी होगा ही, और अस्सी का पचास परसेंट यानी चालीस और ज्यादा हो जाएगा तो वन ट्वेंटी आ जाएगा। आपसे रेशियो पूछा लग गया ना, क्या स्टीव सैलरी और टॉम की रेशियो पूछा, निकाल लीजिए कितना आ रहा है, देख लीजिए। पहले किसका नाम लिया है, पहले स्टीव का, तो हंड्रेड और एट्टी का रेशियो निकालना है तो निकल जाएगा। नहीं किसका, टॉम का पूछा है, तो वन ट्वेंटी का निकालना है ना, तो निकाल लीजिए फाइव इस टू सिक्स, कितना आ जाएगा, फाइव इस टू सिक्स। सभी लोगों का आ गया है, सभी लोगों का आ गया है, कुछ लोग थक भी गए होंगे, है ना। देखिए यार थकिए उकिए मत, अभी तो बहुत लड़ाई लड़नी है, अभी थक जाएँगे तब कैसे काम चलेगा। सभी लोग इसका बताइए, दो सेकंड पाँच सेकंड में आंसर आना चाहिए। देखिए कौन बताता है। एट परसेंट और ट्वेल्व परसेंट का अगर डिस्काउंट है तो सिंगल डिस्काउंट कितने का होगा? देखिए मिस्टर आशीष, आपके कहने से जल्दी जल्दी नहीं होगा, क्लास है ये, बहुत से लोग हैं जिनको नहीं आता है। जल्दी बताइए, टू सक्सेसिव डिस्काउंट दिया जा रहा है एट परसेंट और ट्वेल्व परसेंट का, जरा बताइए इस पे सिंगल डिस्काउंट दिया या कितने परसेंट का दिया जाएगा? बताया डिस्काउंट वाला क्वेश्चन मैंने बताया है आपको। क्या करिए, ट्वेल्व प्लस एट ऐड कर दीजिए, twenty minus twelve plus eight add करिए, ट्वेंटी माइनस एक्स वाई, वही x plus y x y hundred वाला, twelve into eight by hundred. देखिए सारी चीजें पहले से पढ़ाई जा चुकी हैं। अगर कोई ये समझ रहा है कि ये क्लास जो है कॉन्सेप्ट की है तो कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ट्वेंटी में से zero point nine six minus करेंगे तो नाइनटीन पॉइंट जीरो फोर। तो एट परसेंट और ट्वेल्व परसेंट डिस्काउंट देने के बजाय आप एक सिंगल डिस्काउंट अगर किसी को देना चाहते हैं तो nineteen point zero four percent का डिस्काउंट आपको देना पड़ेगा। आगे चला जाए, इसको बताइए, ये वाला क्वेश्चन भी क्लास में देखिए कराया गया था ना।
बताइए सभी लोग इसको, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए। क्या कह रहा है, एक स्टूडेंट को ट्वेंटी परसेंट मार्क्स मिलता है, बीस से फेल हो जाता है। एक दूसरा स्टूडेंट है उसको थर्टी सिक्स परसेंट मिलता है, चौवालीस, फोर्टी फोर मार्क्स ज्यादा मिल जाता है। ये आपको मैंने बताया था बहुत पहले कि ये पासिंग मार्क्स होता है। एक को ट्वेंटी परसेंट मिला है, कितने से फेल हुआ है ये? माइनस ट्वेंटी से। एक को मिला है फोर थर्टी सिक्स परसेंट, लेकिन वो फोर्टी फोर मार्क्स ज्यादा मिल गया उसको। तो फिक्स पैटर्न बताया था मैंने। परसेंटेज में डिफरेंस कितने का आ रहा है आप देख रहे हैं, सिक्सटीन परसेंट का। और मार्क्स में डिफरेंस माइनस ट्वेंटी और फोर्टी फोर में गैप कितने का आएगा? फोर्टी फोर माइनस, पहले से भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फोर्टी फोर प्लस ट्वेंटी करेंगे तो सिक्सटी फोर आ जाएगा। तो सिक्सटीन परसेंट की वैल्यू सिक्सटी फोर है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार, फोर टाइम्स हो रहा है ना, फोर टाइम्स कितना आ जाएगी? फोर हंड्रेड। तो ये फोर हंड्रेड आ गया मार्क्स। सबसे पहली बात, ये ऑप्शन चला गया, ये ऑप्शन चला गया। ये देखिए इसमें फोर हंड्रेड, इसमें फोर हंड्रेड। एक लाइन और आपसे पूछा है ना, कहा है कि जो find the maximum number of marks and percentage. ये बताइए passing marks, maximum number of marks and percentage में से जो पासिंग, ये बताइए पास होने के लिए कितना मार्क्स चाहिए, पहले ये बताइए। देखिए भाई फोर हंड्रेड टोटल मार्क्स है, अगर आप बीस परसेंट निकालते हैं इसका फोर हंड्रेड का तो कितना आता है? फोर हंड्रेड का अगर आप ट्वेंटी परसेंट निकालते हैं तो कितना आएगा? एट्टी मार्क्स। एट्टी मार्क्स, लेकिन आप ट्वेंटी से फेल हैं तो ट्वेंटी और ऐड करिए तब जा करके आप पास होंगे। यानी हंड्रेड मार्क्स जो आपका वो पासिंग मार्क्स है फोर हंड्रेड में, तो कितना परसेंट बनेगा निकाल नहीं पाएंगे, पच्चीस परसेंट। कितना बनेगा? ट्वेंटी फाइव परसेंट। चलिए आगे चलते हैं, इसको बताइए, इसको बताइए, इसको बहुत ही आसान है। देखिए फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट और जीरो। आप अगर आप जीरो पे फोकस ना कर दिए, नंबर अलग अलग है, तो फाइव फोर का कितना आता है? ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू आता है ना, और थ्री फोर्टी फाइव का टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स नाइन्टी मेरा आंसर आ जाएगा। तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं, फिफ्टी परसेंट का मतलब होता है हाफ, फोर्टी परसेंट का मतलब टू अपॉन फाइव, और three four five zero, two से टू कैंसिल होगा, थ्री फोर फाइव जीरो को फाइव से डिवाइड करेंगे तो सिक्स नाइन्टी आपका आंसर आ जाएगा। ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन था, तो ये आप जाएगा आंसर। ये जामिया दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है, वाह भाई, ये जामिया एमबीए ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन है।
इसको देखिएगा, कह रहा है difference between 40% of a number and 18% of the number, same number. ये भी जामिया 2023 का क्वेश्चन है, सब कराया गया है। अगर आपका इतना है तो बताइए 30% ऑफ दैट नंबर कितना होगा, ये बताइए। 40% ऑफ अ नंबर और 18% ऑफ अ नंबर में डिफरेंस कितने का आ रहा है, दिया हुआ है 145.8। परसेंटेज में डिफरेंस कितने का, 45 और 18 में डिफरेंस परसेंटेज में कितने का आ रहा है, 27। 44 माइनस 18 करिए तो 27% की वैल्यू दे रखा है आपके क्वेश्चन में 145.8। अगर मैं 9 से कैंसिल करूं तो 9 3 आएगा, इसको 9 से कैंसिल करूंगा 9 1 जा 9 5 9 6 जा 16.2 आएगा, यानी 3% की वैल्यू 16.2 है। आपसे 30% की वैल्यू पूछा है, कितना टाइम्स होगा, 10 टाइम्स। तो वन सिक्स सिक्सटीन पॉइंट टू का 10 टाइम्स करेंगे तो 162 आपका आंसर आ जाएगा, यानी B option is right answer. तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे जामिया 2023 के क्वेश्चन जितने भी परसेंटेज में परसेंटेज चैप्टर से जामिया एमबीए 2023 से लेकर के दो हजार ट्वेंटी ट्वेंटी का भी क्वेश्चन है, CMAT का जितना भी क्वेश्चन परसेंटेज से पूछा गया है, एमयू के सारे क्वेश्चंस लिए गए हैं आपके जो भी पिछले 3-4 सालों में पूछा गया है। उसके अलावा CMAT हो गया, जामिया हो गया और एमयू हो गया। उसके अलावा सीयूईटी पीजी में जो भी क्वेश्चंस लेटेस्ट में आए हैं, एलएलबी हो चाहे आपका एमबीए हो, हर एक क्वेश्चन आपने यहाँ पे देखा, हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया और आपको एक अच्छे तरीके से एक आइडिया जरूर लग जाना चाहिए। इतने सारे साल के जो पेपर्स हैं, चाहे वो जामिया हो, चाहे एमयू हो, चाहे सीयूईटी हो फिलहाल, और CMAT का भी इंक्लूड कर लिया, तो आपको मुझे लगता है आप कुछ कहने की जरूरत नहीं है कि आपको क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना, कैसे पढ़ना है, क्या पेपर आने वाला है, कौन सी बुक लगानी है, जो मैं करा रहा हूँ क्या वो इनफ है, जो मेरे क्वेश्चन हैं क्या उससे पूरा मा-, वो पूरा जो है आपके लिए काफी है। तो मुझे लगता है कि आपको कुछ भी बाहर, इसलिए बार बार कहता हूँ कि आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना पढ़ाया जाए उतना करिए। इसीलिए मैं जब पूरी क्लास कराने के बाद, जब मैं शीट का क्वेश्चन कराने के बाद फाइनली जब मैं आता हूँ पीवाईक्यू के लेकर के, तो मैं सिर्फ इसलिए लेके आता हूँ कि आप खुद देखिए, एनालिसिस करिए कि आपको जो पढ़ाया जा रहा है, जो चीजें सिखाई जा रही हैं, उसमें कहीं से कुछ भी जो है आप नो करने लायक नहीं है। आप खुद चेक करिए, जो बताया सब वही चीजें आ रही हैं। आई होप सारे, सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी।